नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 9 July 2024 के बारे में। 9 July 2024 का ये दिन आप सभी के लिए क्या कुछ लेकर के आ रहा है, कौन-कौन सी वैदिक Remedies आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, कैसे आप आज के इस दिन को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। आज का दिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिन है और बहुत ही ज़्यादा पावरफुल दिन है। आज के दिन में मंगलवार का दिन है और 9 नंबर मंगल का नंबर होता है, जो अगेन इस दिन को और ज़्यादा पावर देता है। ग्रहों और नक्षत्रों के हिसाब से भी देखा जाए तो आज के दिन में एनर्जी लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई रहेगा। इस वजह से आज के दिन में आप सभी के पास बहुत बड़ा मौका है अपने आप को और ज़्यादा पॉजिटिव बनाने का, अपनी परेशानियों को दूर करने का और खासकर अपनी हेल्थ को ठीक करने का। आज का दिन मानसिक और शारीरिक चीज़ों से, शारीरिक परेशानियों से, मानसिक परेशानियों से अपने आप को मुक्त करने का दिन है। बहुत बार ऐसे समय आते हैं जहां पर हम कोई ट्रीटमेंट कर रहे हैं बट अच्छे रिजल्ट नहीं मिल रहे, हम कोशिश कर रहे हैं बट हम किसी डिप्रेशन से बाहर नहीं आ पा रहे, एंजाइटी से बाहर नहीं आ पा रहे और हम कोशिश करने के बावजूद भी अच्छे रिजल्ट्स को नहीं देख पा रहे। आज का ये दिन काफ़ी ज़्यादा बड़ा दिन है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिन है जहां पर आप सभी के पास बहुत बड़ा मौका है। अगर आप सभी अपने जीवन में किसी भी तरह की चीज़ों से परेशान हैं, जैसे रिलेशनशिप के इश्यूज हो गए, फाइनेंशियल इश्यूज हो गए, पैसों को लेकर के कोई परेशानी हो गई, या फिर जॉब में किसी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी हो गई, और या फिर किसी तरह का शारीरिक और मानसिक कष्ट हो गया, इन सारी परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए, इन सारी परेशानियों से अपने आप को मुक्त करने के लिए आज का ये दिन आप सभी के लिए बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा दिन है। आज का दिन अपने कॉन्फिडेंस को वापस पाने का दिन है, अपनी पॉजिटिविटी को वापस लाने का दिन है, नेगेटिविटी से पॉजिटिविटी की तरफ मूव करने का दिन है और साथ ही साथ आज के दिन में हर परेशानी का डटकर सामना करना और उस परेशानी से बाहर निकलना, इस तरह के योग यहाँ पर बन रहे हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आज के दिन का पूरा पूरा फायदा उठाइए और जैसे आप कोशिश करके थोड़ा सा भी प्रयास कर लेंगे तो डेफिनेटली आप खुद ब खुद महसूस करेंगे कि इस बड़ी परेशानी से आप अपने आप को बाहर निकालते हुए देख रहे हैं।
आज के दिन में अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल बहुत ज़्यादा मेहनत करवाने वाला साल है। आसानी से कोई भी चीज़ नहीं मिलेगी, इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं और आने वाले साल में जितनी ज़्यादा मेहनत कर लेंगे उतने ही अच्छे परिणाम भी देखने को मिलेंगे। आप सभी के कुंडली के हिसाब से अगर कैलकुलेट किया जाए तो आने वाले साल में कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी का सुख आपको मिल सकता है, बहुत स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं और यात्राएं आप अच्छी कर पाएंगे, अच्छे लेवल पे एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं, विदेश जा सकते हैं, इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। तो अगर आप सभी बाहर सेटल्ड होना चाहते हैं और अगर आपका जन्मदिन है तो आपके लिए बहुत अच्छा समय है। आने वाला साल आप सभी के लिए बहुत बहुत ज़्यादा पॉजिटिव मौके लेकर के आ रहा है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सी राशि, नंबर और अल्फाबेट के लिए ये दिन बहुत ज़्यादा खास रहेगा। राशियों में यहाँ पर बात करें तो आज के दिन में सिंह राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि और मकर राशि के लिए समय काफी ज्यादा अच्छा है। नंबर्स में बात करें नंबर तीन, नंबर पांच, नंबर छह और नंबर नौ के लिए समय काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। अल्फाबेट्स में देखा जाए तो अल्फाबेट्स में B, D, H, M, N, L, V और डब्ल्यू आप सभी के लिए आज का दिन काफी ज्यादा अच्छा है। अब बात करते हैं यहां पर आज के दिन में कौन सा एंजल नंबर आप सभी के लिए बहुत ज्यादा खास रहेगा। आज के दिन में जो नंबर आप सभी के लिए रहेगा four four nine seven seven, ये बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ज्यादा पॉजिटिव नंबर है। और आज के दिन में जब भी आप इस नंबर को रिकॉल करेंगे आप खुद ब खुद महसूस करेंगे कि कैसे ये नंबर आपके मानसिक स्ट्रेस को, मानसिक तनाव को आपसे दूर कर रहा है, आपको किस तरह से रिलैक्स रहने में आपकी मदद कर रहा है, किस तरह से स्पिरिचुअलिज्म के साथ आपका एक कनेक्शन बना रहा है और आपको एक इनर पावर, एक इनर इनबिल्ट पावर देता हुआ नजर आ रहा है। थोड़ी सी मेहनत आपको करनी है, इस नंबर को कम से कम कम से कम 21 बार आज के दिन में चांट कर लीजिएगा, यह आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और आपको बहुत अच्छे परिणाम देता हुआ नजर आएगा। आज के दिन में जो अफर्मेशन आपको इस्तेमाल करना है, यह अफर्मेशन भी आपके लिए बहुत अच्छा है और आज का अफर्मेशन भी आपको हील करने में काफी ज्यादा मदद करेगा। बहुत सिंपल है और बहुत सिंपल शब्दों में आपको इस्तेमाल करना है। I am healing inside and out, I am healing inside and out, मतलब कि आप अंदर से और बाहर से अपने आप को हील कर रहे हैं और आप बहुत अच्छे लेवल पे अपने आप को पॉजिटिव महसूस कराते हुए नजर आ रहे हैं। बहुत सिंपल अफर्मेशन है और बहुत सिंपल तरीके से इसको अप्रोच करना है। अगर आज मिरर में देख करके इस अफर्मेशन को आप नौ बार रिकॉल कर लेंगे तो आप खुद ब खुद महसूस करेंगे कि कितना ज़्यादा पॉजिटिव आप महसूस कर रहे हैं और कितनी ज़्यादा पॉजिटिविटी आपको देखने को मिल रही है।
आज के दिन में कलर कॉम्बिनेशंस की यहाँ पर बात करें कि कौन सा कलर आपको इस्तेमाल करना है, तो आज आपके लिए जो सबसे ज़्यादा पावरफुल कलर रहेगा ये आपका रहेगा मल्टी कलर। और मल्टी कलर में भी आप व्हाइट कलर का, ग्रीन कलर का, रेड कलर का और ब्लू कलर का कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। खासकर रेड एंड ब्लू आप आसपास लेकर के ही चलें, ये आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा देता हुआ नजर आएगा। गोल्डन विश टाइम की यहाँ पर बात करें, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण समय आज के दिन में कौन सा रहेगा? बारह बजकर तीस मिनट, ट्वेल्व थर्टी से लेकर के वन थर्टी, एक बजकर तीस मिनट का समय आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण समय रहेगा। इस समय के दौरान में कोई भी ज़रूरी चीज़ करनी है आप कर सकते हैं। किसी भी मीटिंग में जाना है, अपने बॉस के साथ कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिस्कशन करना है, आप इस समय में ज़रूर कर सकते हैं। ये समय आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब बात करते हैं वैदिक Remedies में क्या-क्या आपको करना है जो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। और एक और चीज़ यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि गुप्त नवरात्रि चल रही है और गुप्त नवरात्रि के साथ एट्थ और नाइन्थ डे, मतलब कि आठवें और नौवें दिन हम मेडिटेशन करने जा रहे हैं, जिसकी डिटेल्स आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। एंड डेफिनेटली आप सभी अगर इस मेडिटेशन को ज्वाइन करना चाहते हैं मुझे WhatsApp पर मैसेज कर दीजिएगा, आगे की सारी जानकारी आपको WhatsApp पर मिल जाएगी। वैदिक Remedies में आज के दिन में दो महत्वपूर्ण चीजें आपको जरूर करनी है। अगर आपको लगता है कि आपके ऊपर कोई बुरी बला है, कोई बुरी बाधा है, या किसी ने कोई नजर लगा दी है, कोई टोक दे दी है और आप बहुत ज्यादा पॉजिटिव फील नहीं कर पा रहे, आपको क्या लेना है, राई के कुछ दाने लेने हैं। नहाने से पहले ये उपाय कर लीजिएगा, बहुत अच्छा रहेगा। राई के कुछ दाने लेने हैं और अपने ऊपर से 9 बार एंटी क्लॉकवाइज घुमा करके फ्लश कर दीजिएगा, यह आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आज खाना बनाने के पश्चात किचन को पूरी तरह से साफ जरूर कर दीजिएगा, गंदगी ना रखें और जूठे बर्तन ना रखें। उसके, अ, साफ सफाई के पश्चात ही अपने बिस्तर पर जाइएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। आज के दिन में कुमकुम का टीका अपने माथे पर जरूर लगा दीजिएगा, यह आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और आज एक चीज का विशेष ध्यान रखिएगा कि अपने सीक्रेट्स, अपनी बातें, अपनी चीजें किसी के साथ ऐसे ही शेयर ना कर दें, लोग इसका गलत फायदा उठा सकते हैं। और आज पैसों के लेन देन में भी थोड़ी सी सावधानी रखिएगा ताकि आपको कोई नुकसान ना देखने को मिले। उम्मीद करता हूं आज का दिन आपका शानदार जाएगा और किसी भी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी आपको महसूस नहीं होगी। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।